नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं महाभाग्य और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। जब शनि की साढ़ेसाती चलती है या चलने वाली होती है तो हम में से ज़्यादातर लोग भय के शिकार हो जाते हैं, डर जाते हैं कि शनि की साढ़ेसाती शुरू होने वाली है, ये हमारे जीवन पर बुरा असर ज़रूर डालेगी। लेकिन ऐसी बात है नहीं। वास्तव में जो बात है कि शनि की साढ़ेसाती का असर कुछ लोगों के ऊपर अच्छा पड़ता है और कुछ लोगों के ऊपर बुरा पड़ता है। हर व्यक्ति के ऊपर बुरा नहीं होता। और कैसे जाने कि साढ़ेसाती हमारे जीवन में कैसी रहेगी, उसके लिए शनि के वाहन को देखना जरूरी है कि शनि किस वाहन पर सवार होकर के साढ़ेसाती के दौरान हमारे जीवन में आ रहे हैं। आज बात इसी पर करेंगे कि शनि के वाहन का रहस्य क्या है, शनि के अलग-अलग वाहन पर आने का मतलब क्या है, मामला क्या है, ये जानेंगे। साढ़ेसाती में किस वाहन पर शनि शुभ फल देते हैं, ये जानेंगे। और शनि की साढ़ेसाती से अगर परेशान हैं तो किन उपायों से आपको छुटकारा मिलेगा। तो बात शनि के वाहन की करेंगे, लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं आज का मंत्र। आज का मंत्र शनिदेव का ध्यान मंत्र है और मंत्र है नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम, नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम, छाया मार्तंड संभूतम तम नमामि शनैश्चरम, छाया मार्तंड संभूतम तम नमामि शनैश्चरम। यानी शनिदेव की पूजा करने के पहले उनका ध्यान किया जाता है, एक विशेष मंत्र से उनके स्वरूप को समझा जाता है और उनके स्वरूप को, उनके गुणों को समझने के लिए इस मंत्र के द्वारा ध्यान किया जाता है। तो जब भी आप शनिदेव का कोई भी मंत्र जपने जा रहे हैं, उसके पहले एक बार शनिदेव का ये ध्यान मंत्र कहने से जो मंत्रों का जप है वो संपूर्ण होता है और मंत्र जप के पूरे फायदे आपको प्राप्त होते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि शनि के वाहन का अर्थ क्या है। शनि का एक ही वाहन है नॉर्मल कोर्स में, लेकिन शनि के अलग-अलग वाहनों का अर्थ क्या है और शनि अलग-अलग वाहनों पर आते हैं, इसका मतलब क्या है।
देखिए, शनि की जो साढ़े साती होती है, इसका हर व्यक्ति पर अलग-अलग असर पड़ता है। कुछ पर अच्छा, कुछ पर बुरा। कुछ लोगों के लिए साढ़े साती का प्रभाव अच्छा होता है और कुछ लोगों के लिए साढ़े साती का जो असर है, जो प्रभाव है, वो बुरा होता है या खराब होता है। शनि की साढ़े साती का असर समझने के लिए शनि के वाहनों पर विचार किया जाता है कि शनि जो आपके जीवन में आ रहे हैं साढ़े साती के दौरान, वो किस वाहन पर सवार होकर के आ रहे हैं और वाहन के आधार पर ही शनि की साढ़े साती के उपाय किए जाते हैं। कैसे जानते हैं वाहन के बारे में? जिस नक्षत्र में आपका जन्म हुआ है और जिस नक्षत्र में शनि आपके जीवन में आ रहे हैं, उन नक्षत्रों की गणना करके हम ये जान पाते हैं कि शनि साढ़े साती के दौरान आपके जीवन में किस वाहन पर सवार होकर के आएंगे। और अगर सही वाहन पर सवार होकर के आपके जीवन में आते हैं तो निश्चित रूप से साढ़े साती आपके लिए फायदेमंद हो जाती है। अलग-अलग वाहन के बारे में जानें। अगर शनि आपके जीवन में गधे पर सवार होकर आ रहे हों, यदि शनि का वाहन गधा हो तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि साढ़े साती आपके लिए बहुत शुभ नहीं रहेगी। इसका मतलब यह है कि आपको सफलता पाने के लिए बहुत परिश्रम करनी पड़ेगी, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन एक बात यह है कि जितनी मेहनत करेंगे उतनी सफलता तो मिलेगी ही। तो जब शनि गधे पर सवार होके आए साढ़े साती के दौरान, तो मेहनत के अलावा कोई अन्य रास्ता नहीं पकड़ना चाहिए, किसी अन्य रास्ते पर नहीं जाना चाहिए, वही आपके लिए बेहतर होगा। अब मान लिया शनि का वाहन है घोड़ा, शनि घोड़े पर सवार होकर के आपके जीवन में आ रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है? इस वाहन का जो फल है वो शुभ होता है। अगर शनि घोड़े पर सवार होके आए तो इसका मतलब साढ़े साती आपके लिए शुभ रहेगी। आपके ऊर्जा में और आपके साहस में गजब का सुधार होगा, काफी ताकत आ जाएगी। और जब शनि घोड़े पर सवार होके आते हैं तो व्यक्ति जीवन की सारी मुश्किलों से निकल जाता है और अपने विरोधियों को परास्त कर देता है। इस समय सिर्फ इस बात का ध्यान रखिए कि अहंकार मत कीजिए। हर समय अच्छा या बुरा नहीं हो सकता, तो जहां तक संभव होए इस समय अहंकार से बचना चाहिए।
आपके जीवन में शनि आ रहे हैं हाथी पर सवार होकर के, तो हाथी पर सवार होकर के आएंगे तो साढ़े साती का असर क्या होगा? शनि का ये वाहन हाथी भी बिल्कुल शुभ नहीं होता, यानी साढ़े साती के परिणाम अच्छे नहीं होते और जो कर्म आप करते हैं बिल्कुल उसके उल्टे परिणाम मिलते हैं। आप अच्छा करते हैं तो बुरा मिलता है और बुरा करते हैं तो काफी बुरा मिलता है और सारी मेहनत बिना कारण के व्यर्थ जाती है। जितनी आप मेहनत करते हैं उस मेहनत का कोई फायदा नहीं होता। अगर शनि हाथी पर सवार होकर आ रहे हों तो शनि मंत्र का जप करना बहुत फायदेमंद होता है। ओम शं शनैश्चराय नमः, इस मंत्र का जप करने से शनि की पीड़ा दूर हो जाती है। अब मान लिया कि शनि भैंसे पर सवार होकर आ रहे हैं। भैंसा वैसे तो यमराज का वाहन है, लेकिन अगर कैलकुलेशन में ये निकला, गणना में ये निकला कि शनि भैंसे पर सवार होकर के आपके जीवन में आ रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है? शनि अगर भैंसे पर सवार होकर के आ रहे हैं तो साढ़े साती का जो फल होता है ये मिला जुला होता है, न बहुत अच्छा न बहुत बुरा। शुरुआत में बहुत मुश्किलें होती हैं, रिश्तों में कड़वाहट आ जाती है, लेकिन बाद में career के मामले में और धन के मामले में बहुत फायदा होता है, बहुत लाभ होता है। इस समय जब शनि भैंसे पर सवार होके आए तो हर शनिवार को काली चीज का दान कीजिए। काले चने हैं, काली दान है, काले कपड़े हैं, इसका दान करना बहुत फायदेमंद होता है। अब मान लिया कि शनि शेर पर सवार होकर के आ रहे हैं आपके जीवन में, तो इसका मतलब क्या है? शनि का जो ये वाहन है शेर, ये व्यक्ति की सारी क्षमताओं को बढ़ा देता है। व्यक्ति की जो कैपेसिटी है, व्यक्ति की जो ताकत है, व्यक्ति के जो गुण हैं, उनको काफी हद तक बढ़ा देता है। व्यक्ति अपनी सारी मुश्किलों और सारी समस्याओं से बहुत आराम से निकल जाता है। लेकिन जब शेर पर सवार होकर शनि आते हैं तो दबाव के कारण व्यक्ति की जबान थोड़ी खराब हो जाती है। तो अगर शनि शेर पर सवार होके आए तो अहंकार मत कीजिएगा, अहंकार में अपने रिश्ते खराब मत कीजिएगा। अगर शनि सियार पर, जयकाल पर, सियार पर सवार होके आए तो इसका मतलब क्या है? शनि का ये वाहन सियार भी अच्छा नहीं माना जाता। अगर शनि सियार पे सवार होके आते हैं तो साढ़े साती में व्यक्ति को हर समय डर लगता है, बहुत सारी दुर्घटनाओं की अशुभ सूचनाएं मिलती रहती हैं। अगर शनि सियार पर सवार होके आ रहा है तो हनुमान जी की उपासना करना बहुत अच्छा रहता है।
अगर शनि आपके जीवन में कौवे पर सवार होके आ रहे हो, क्रो पर सवार होके आ रहे हो, तो इसका मतलब क्या है? शनि का जो ये वाहन है ये मिश्रित परिणाम देता है। इस समय में पारिवारिक कलह बहुत होती है, रिश्ते खराब हो जाते हैं, लेकिन घर से दूर जाकर के या यात्रा करने से विशेष फायदा होता है। जब शनि कौवे पे सवार होके आए तो एक लोहे का छल्ला पहनना बहुत फायदेमंद रहता है। अगर शनि मोर पर सवार होके आए, मोर माने पीकॉक, अगर शनि मोर पे सवार होके आए तो इसका मतलब क्या है? शनि का ये वाहन शुभ परिणाम देता है, साढ़े साती अच्छी होती है और व्यक्ति जो अपने पहले प्रयास किया होता है उन सारे प्रयासों के शुभ फल भी व्यक्ति को प्राप्त होते हैं। व्यक्ति बहुत मेहनत करता है और बहुत सारा नाम यश प्राप्त करता है। जब शनि मोर पे सवार होके आए तो व्यक्ति को भगवान शिव की पूजा जरूर करनी चाहिए ताकि शनि का ये वाहन आपके लिए लाभकारी हो। शनि की साढ़े साती में अगर शनि आपके जीवन में हंस पर सवार होके आ रहे हों तो इसका मतलब क्या है? शनि का सबसे ज्यादा उत्तम वाहन है। अगर शनि साढ़े साती में हंस पर सवार होके आ रहे हैं तो बहुत अच्छा है, बहुत शुभ है। इसमें फायदा क्या होगा? इसमें यह होगा कि साढ़े साती के दौरान व्यक्ति को मेहनत का फल भी मिलेगा और भाग्य का फल भी मिलेगा। मेहनत और भाग्य दोनों का साथ व्यक्ति को मिलता चला जाएगा। इस समय व्यक्ति अपने जीवन की सारी उपलब्धियां पा जाता है। जब शनि की साढ़े साती में शनि हंस पे सवार होके आते हैं तो व्यक्ति साढ़े साती में खूब तरक्की करता है, खूब सफलता पाता है और धीरे-धीरे आगे भी बढ़ता है। जब शनि हंस पर सवार होके आए तो व्यक्ति को अपने आचरण का और स्वभाव का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आपका बेहतर वक्त शुरू हो गया है। ऐसी दशा में अगर आप अपना स्वभाव या अपना आचरण खराब करेंगे तो आपके लिए दिक्कतें हो सकती हैं।